Hi guys, welcome back to our channel DM knowledge. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा hind app kaise use करते हैं। यह एक शॉर्ट वीडियो ऐप है टिकटॉक की तरह, यहाँ पे आप वीडियो अपलोड कर सकते हो। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इस ऐप में duet क्रिएट करना है, account create करना है और वीडियो अपलोड करना है। कंप्लीट डिटेल आपको दूंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप hind app को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए। इस ऐप का आइकन आप देख लीजिए, आपको यही ऐप इंस्टॉल करना है। इस ऐप का डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहां से आप डायरेक्ट इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आप ऐप को ओपन करिए। ऐप ओपन करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएंगी। नीचे आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा, तो जो my account वाला ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करिए, सबसे लास्ट में है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको लॉगिन करने को बोलेगा, तो आप लॉगिन पर क्लिक करिए। अकाउंट क्रिएट करने के आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, फेसबुक से आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, गूगल से भी क्रिएट कर सकते हो। तो हम गूगल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आपके फ़ोन में जितनी भी ईमेल आईडी है सभी ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएंगी। जिस ईमेल आईडी से आप अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो उस ईमेल आईडी को आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से मैंने एक ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब अगर आप यहाँ पर अपनी प्रोफाइल को एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है प्रोफाइल में बदलाव करें, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए आप अपना नाम वगैरह एडिट कर सकते हो, यूज़र नेम भी एडिट कर सकते हो और अपना बायो भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। अगर आप प्रोफाइल फ़ोटो बदलना चाहते हो तो प्रोफाइल फ़ोटो बदले पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो भी फ़ोटो आप यूज करना चाहते हो आप गैलरी से वो फ़ोटो यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए हमने फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। अब ऊपर आपको ठीक है का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद से ऊपर आपको क्लिक कर देना है और आपका जो प्रोफाइल है वो एडिट हो जाएगा। जो भी आपने चेंजेस किया है वो सब कुछ यहाँ पर सेव हो जाएगा। प्रोफाइल एडिट करने के बाद अब आपको एक नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाएगा। इस ऑप्शन में आप जाओगे तो जो भी नोटिफिकेशन ऐप द्वारा आएंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर देखिए जो सर्च वाला ऑप्शन है इसका यूज करके आप किसी का यूज़र नेम टाइप करके किसी को भी सर्च कर सकते हो। बात करते हैं वीडियो अपलोड करने की, तो यहाँ पर जो प्लस वाला आइकन बना हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस तरीके से आपके फ़ोन का कैमरा ओपन होकर आ जाएगा। अगर आप कैमरा चेंज करना चाहते हो, बैक कैमरा एक्टिवेट है, अगर आप फ्रंट कैमरा करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको यह आइकन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप कैमरा चेंज कर सकते हो। फ्लश के लिए आपको साइड में आइकन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करके आप फ्लश को ऑन ऑफ कर सकते हो। अब अगर आपको वीडियो को रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पर जो बटन है रिकॉर्डिंग बटन, इस पर आपको दबा कर रखना है। उसके बाद जो आपकी रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने के बाद जो भी आपके वीडियो का सूटेबल टाइटल है वो यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए। आप यहाँ पर हैशटैग का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद अगर आप इस वीडियो पर वॉइस ओवर करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको माइक का बटन मिल जाएगा, इसका यूज करके आप वॉइस ओवर भी कर सकते हो। और यहाँ पर आपको लोकेशन ऐड करना होगा। यहाँ पर एक टेम्परेरी इशू आ रहा है, लोकेशन ऐड नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर डेवलपर ने बोला है कि जल्दी ही अपडेट वो निकालेंगे इसका, और जिसमें वो इसको सॉल्व कर देंगे तो आप आसानी से वीडियो को अपलोड कर सकोगे। लोकेशन सेलेक्ट करने के बाद ऊपर जो वेरीफाई व सबमिट करें लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका जो वीडियो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा।
वीडियो अपलोड होने के बाद वो यहाँ पर आपको my profile में देखने को मिल जाएगा फर्स्ट ऑप्शन में। उसके बाद जो आप वीडियो सेव करोगे वो दूसरे ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। आपके फॉलोअर्स ऊपर आपको देखने को मिलेंगे और फॉलोइंग की लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से duet वीडियो क्रिएट करना है। duet वीडियो क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आप उस वीडियो को ओपन कर लीजिए जिसके साथ आप duet क्रिएट करना चाहते हो। उसके बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन है नया वीडियो क्रिएट करने का और दूसरा ऑप्शन है इस वीडियो पर राय दें। आपको सेकंड ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा। आप सेम उसी तरीके से रिकॉर्डिंग करके वीडियो अपलोड कर सकते हो duet में, और चाहे तो गैलरी से भी वीडियो अपलोड कर सकते हो। तो यही है hind app. इसके बारे में जो भी डिटेल थी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी। जो लोकेशन वाला इशू है वो टेम्परेरी इशू है, जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में ऐसे वीडियो आपको मिलती रहें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.